हाई फ्रेंड वल्कम टो आवर चैनल शेवा फार्मसिस्ट तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कीटो फ्रेज सिटी क्रीम के बार में इसका यूज डोज और शाइड इफेक्ट्स के बार में बात करेंगे तो दोस्तों वीडियो में सुरू से लेकर आखिर तक बने रहे और को मनाती है स्मार्ट फार्माल लैब्रेटडरी ने और बात करेंगे किटो फ्रेश सिटी क्रीम में क्या-क्या इंग्रेडियम्न इन गरीयन्ट तो दोस्तों इस में से क्लूबेटासॉल मिलाए गया है दोस्तों 0.05% मिलाए गया है दोस्तों इसमें 1% वीड वैड बात करेंगे दोस्तों यह जो किटो फ्रेश टी क्रीम है इसका प्राइस कितनी है दोस्तों अभी तो इसका एमर्पी 90 रुपी से लेकिन यह मारकेट में आपको 80 से लेकर बात करेंगे अभी इसका यूज क्या है मतलब क्यों यूज किया जाता है दोस्तों जैसे कि यह कि स्कीन इंफेक्शन में और इसके साथ जो फंगल इंफेक्शन होता है दोस्तों इसको सही करने के लिए किटो फ्रेश टिक्रीम का यूज किया जाता है तो दोस्तों हर तरह का जो की स्कीन के ओपर होता है जैसे कि किसी को दाद, खाज, खुजली हो गया और इसके साथ शाथ दोस्तों किसी को प्राइवेट पार्ट में जो की राशस बगर हो जाता है और स्कीन इंफेक्शन होता है उसको सही करने के लिए और बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है स्कीन का बीमारी है जो कि मईलाओं में होता है तो दोस्तों इसको भी यह सही करता है और इसके साथ दोस्तों यह पसीने के वज़े से जो रैशस बगरा हो जाता है और इसमें से फंगल इंफेक्शन बहुत तेज होता है तो दोस्तों इसको भी यह सही करता है तो यह क्या कर यहां पर कि इसका डोज क्यार रहे सकता है दोस्तों जैसे कि यह एक स्कीन क्रीम है तो दोस्तों स्कीन क्रीम का मतलब यह है कि इसका external यूजी किया जाएगा ना कि आपको इसको खाना है गलती से भी मू ना कांक में अगर या फिर कान में आपका चला गया ये तो दोस्तों इसको अच्छे से साफ पानी से तुरंदी धो लेने चाहिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कर सकता है अगर इस तरह का कुछ बार्ट में चला गया तो तो इसलिए इसको खाना नहीं होता है इसको सिर्फ एक्षिनल यूज किया जाता है और आपके बड़ जहां पर भी infection हुआ है दोस्तों वहां पर आपको लगाना होता है और इसको आप दिन में इसका यूज करता है तो एक बार डक्टर से पूच के ही इसका यूज करने चाहिए otherwise यहां पर side effects हो सकता है दोस्तों side effects में क्या क्या होगा वैसे side effects इसका इतना जादा नहीं होता है लेकिन अगर होता है तो दोस्तों इसमें आपको जहां पर भी लगाए हो उस affected area में लाली पना जाना और साचा सुजन हो जाना और बहुत ज़्यादा दर्द होना इस तरह का कुछ side effects आपको देखने को मिल सकता है और इस side effects दीरे-दीरे स्वई भी हो जाएगा तो इतना मतलब घवराने की बात नहीं है लेकिन छोटे बच्चों से इसको दूर ही रखना चाहिए बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर कि अगर कौन-कौन ऐसे patient है जो इनको नहीं लेनी चाहिए जैसे कि पहले से किसी को बहुत ज़्यादा ही फंगल infection हुआ है और इसके साथ का composition का कोई cream यूज किये है और उसमें उनका फंगल infection सही नहीं हुआ है तो दोस्तों इसको यूज नहीं करनी चाहिए क्योंकि कोई फाइदा नहीं होगा तो इसके साथ अगर मान लिजे कि आपको कोई भी क्रीम लगाने से आपका त्वचा में बहुत ज्यादा खुजली होने लगता है या फिर बहुत ज्यादा राशश हो जाता है तो दोस्तों उसको भी एक बार लेने से बेले डक्टर से पूछ लेनी चाहिए और वाई यह बहुत ही हद तक से होता है अगर आप एक अडल्ट होतो तो देखें दोस्तों सब कुस्तों हम बता दिये है फिर भी अगर आपका कुछ डाउट रहे गया है तो आप हमें नीचे कमेंट करके बूच लेना हम वह आपका क्लियर कर देंगे तो यह रहा दोस्तों कीटो फ्रेश सिटी क्रीम के बारे पूरी जानकारी उमीदे यह वीडियो आपको अच्छा लगाओगा लगाए तो लाइक से और सब्सक्राइब कर देना पूरे वीडियो वाच की इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया थेंक्यू वेरी मच्छ